दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं La Belle Dame Sans Merci के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को। La Belle Dame Sans Merci जो है दोस्तों एक पोएम है जिसे जॉन कीट्स ने लिखा है। जॉन कीट्स का जन्म दोस्तों 1795 में हुआ था और इनकी डेथ 1821 में हो गई थी। तो इस वीडियो में दोस्तों हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को ही डिस्कस करने वाले हैं La Belle Dame Sans Merci के। तो शुरू करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 से। Which age John Keats belong to? किस एज से जॉन कीट्स जो हैं वो बिलोंग करते हैं? एलिजाबेथन एज से करते हैं, the restoration period से करते हैं। रेस्टोरेशन पीरियड को दोस्तों एक और चीज कहा जाता है, the age of Dryden भी इसे कहा जाता है। The Victorian period या विक्टोरियन एज से बिलोंग करते हैं या रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं। ये क्वेश्चन तो दोस्तों बहुत ही इजी है, इसका आंसर आपने कर दिया होगा कि जॉन कीट्स जो हैं वो रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। When did John Keats write La Belle Dame Sans Merci? John Keats की ये पोएम है La Belle Dame Sans Merci, इसको इन्होंने कब लिखा था? 1819 में लिखा है, 1820 में, 1821 में या फिर 1822 में? ये आंसर आपको दोस्तों जल्दी से देना है। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों। और एक चीज इतने मैं आपको बता देता हूं, आप इसका आंसर करिए कि यहां पर दोस्तों रिटर्न डेट के बारे में पूछा गया है, तो आप ध्यान रखना रिटर्न और पब्लिकेशन डेट इस पोएम की भी अलग है। बहुत सारे वर्क्स की रिटर्न और पब्लिकेशन जो ईयर होते हैं वो अलग होते हैं, इसलिए आपको क्वेश्चन में ध्यान से देखना है कि रिटर्न डेट पूछी गई है या फिर पब्लिश्ड डेट पूछी गई है। तो दोस्तों इस पोएम को जॉन कीट्स ने 1819 में लिखा था। इसका करेक्ट आंसर जो है दोस्तों वो ए इसका जो है करेक्ट आंसर है। लेकिन दोस्तों 1820 में इसको पब्लिश कराया था, 1821 में इनकी जॉन कीट्स की डेथ हो गई थी और 1822 तो इनकी लाइफ में दोस्तों आया ही नहीं था। इसलिए दोस्तों यहां पर इसका करेक्ट आंसर जो है वो 1819 है। La Belle Dame Sans Merci को 1819 में जॉन कीट्स ने लिखा था। क्वेश्चन नंबर 3 है La Belle Dame Sans Merci means in English. जो La Belle Dame Sans Merci है ये टाइटल दोस्तों फ्रेंच में है, तो इसका इंग्लिश में मतलब पूछा गया है इस क्वेश्चन में। इसका मतलब है एक ब्यूटीफुल लेडी, एक बहुत ही सुंदर औरत, ए फेरी चाइल्ड, किसी परी का बच्चा या हूर की परी कह सकते हैं, a lady with long hair and passionate eye. ये हो सकता है क्योंकि ये दोनों ही चीज इस पोएम के अंदर हैं। लेडी के लंबे बाल भी हैं और पैशनेट जो आईज हैं वो भी हैं। The beautiful lady without mercy. तो दोस्तों ये फ्रेंच में लिखा हुआ है और इसका इंग्लिश में जो मतलब आएगा वो ये आएगा the beautiful lady without mercy, एक बहुत ही सुंदर औरत जिसके अंदर दया नाम की चीज नहीं है, कोई भी मर्सी उसके अंदर नहीं है। तो डी जो है इसका करेक्ट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 4 है John Keats La Belle Dame Sans Merci is. ये दोस्तों आपको मैं बता देता हूं, ये GIC PGT का जो एग्जाम हुआ था दोस्तों अभी सितंबर में ही, I think 19 सितंबर को वो हुआ था, उसके अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैंने आपको पोएम को पढ़ाते समय बताया था कि आजकल जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये नहीं पूछा जाता कि ये बैलेड है या क्या है, ये डेफिनेटली दोस्तों बैलेड है। लेकिन देखिए GIC के एग्जाम में इसका काइंड पूछा गया है, वो किस तरह की बैलेड है, ट्रेडिशनल बैलेड है, लिटरेरी बैलेड है या फिर ब्रॉड साइड बैलेड है। इन तीनों में से आपको दोस्तों करेक्ट आंसर देना है। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि इसका करेक्ट आंसर जो है वो लिटरेरी बैलेड है, बी इसका करेक्ट आंसर है। और दोस्तों एक और चीज मैं आपको यहां पर अभी क्लियर कर देता हूं, जब आप दोस्तों इसको नेट पे देखेंगे तो ये आपको फोक बैलेड लिखी हुई मिलेगी। तो दोस्तों आप उसे करेक्ट मत मानना, जब आप MH Abraham की बुक को पढ़ोगे और उसमें आप बैलेड वाले सेक्शन को जब पढ़ोगे तो उसमें आपको यहां पर यह साफ साफ लिखा हुआ मिल जाएगा कि ये एक लिटरेरी बैलेड है। तो ये MH Abraham की बुक से मैंने कंफर्म करके आपको बताया है कि कुछ लोग ट्रेडिशनल बैलेड बोलते हैं, फोक बैलेड बोलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ये एक लिटरेरी बैलेड है। बी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 5 है, what kind of stanza Keats has used in his poem La Belle Dame Sans Merci. जो कीट्स की पोएम है La Belle Dame Sans Merci, उसके अंदर कीट्स ने कितनी लाइनों के स्टैंजा को दोस्तों प्रयोग किया है। तो यहां पर स्टैंजास की लाइन के बारे में पूछा गया है कि जो स्टैंजा है वो कौन सा है, स्टैंजा ऑफ 2 लाइंस है। 2 लाइंस के स्टैंजा को दोस्तों हम क्या कहते हैं, कपलेट कहते हैं। यहां पर आपका एक और रिवीजन हो जाएगा, जो फॉर्म ऑफ स्टैंजा आपके LT के एग्जाम में लगे हुए हैं वो भी रिवाइज हो जाएंगे कि 2 लाइन के स्टैंजा को क्या कहते हैं दोस्तों, कपलेट कहते हैं। 3 लाइन के स्टैंजा को क्या कहते हैं, ये कहते हैं दोस्तों टेर्जा रीमा। मैं आपको यहां पर लिख देता हूं इसको, कपलेट कहते हैं, टेर्जा रीमा कहते हैं, और 4 लाइन के स्टैंजा को दोस्तों क्या कहते हैं, क्वाट्रेन कहते हैं, और 6 लाइन के स्टैंजा को कहते हैं दोस्तों सेस्टेट। तो ये स्टैंजा की लाइन आपके सामने लिखी हुई है और स्टैंजा के नाम दोस्तों आपको मैंने यहां लिखकर बता दिए हैं। तो अब अपने क्वेश्चन पे आते हैं। 6 लाइन के स्टैंजा को दोस्तों हम सेस्टेट कहते हैं। जो एक सोनेट आप पढ़ोगे जिनको इटालियन सोनेट या पेट्रार्कन सोनेट कहते हैं, उसका दूसरा स्टैंजा जो होता है वो 6 लाइन का होता है और उसे हम सेस्टेट भी कहते हैं। ठीक है, तो La Belle Dame Sans Merci के अंदर कितने लाइन का स्टैंजा यूज हुआ है? 4 लाइन का स्टैंजा हुआ है यूज, जिसे हम क्वाट्रेन कहते हैं। और क्वाट्रेन को दोस्तों बैलेड स्टैंजा भी कहा जाता है। ये चीज आप ध्यान रखना कि क्वाट्रेन 4 लाइन के स्टैंजा का यदि दूसरा नाम कोई है तो वो बैलेड स्टैंजा ही है। तो 4 लाइन के स्टैंजा को हम क्वाट्रेन कहते हैं और इस पोएम के अंदर 4 लाइन का स्टैंजा ही इस्तेमाल हुआ है, इसलिए सी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 6 है, how many stanzas are there in the poem La Belle Dame Sans Merci. देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है, यदि आपने इस पोएम को पढ़ा है और मैंने आपको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन समझा दिया है, यदि आपको वो देखना है तो लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो इस पोएम के अंदर दोस्तों 12 स्टैंजास का यूज हुआ है। कितनी लाइंस के? 4 लाइंस के 12 स्टैंजास का यूज किया हुआ है, इसलिए इस पोएम के अंदर दोस्तों 48 लाइन है। ठीक है, क्वाट्रेन कितने यूज हुए हैं? 12 क्वाट्रेन इस्तेमाल हुए हैं। सी दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 7 है, what is the rhyming scheme of the poem La Belle Dame Sans Merci. देखिए La Belle Dame Sans Merci जो लिखी है जॉन कीट्स ने, इसके अंदर 12 स्टैंजा है, 4 लाइन के, इसकी राइमिंग स्कीम पूछी है। A B A B A B C B A B C D और नन ऑफ the above, ये इन चारों में से आपको दोस्तों करेक्ट आंसर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 7 का करेक्ट आंसर है दोस्तों A B C B। जो राइमिंग स्कीम इस्तेमाल हुई है दोस्तों इस पैलेट के अंदर वो कौन सी हुई है? A B C B। और ये जो राइमिंग स्कीम है वो 12 के 12 स्टैंजास के अंदर फिक्स्ड राइमिंग स्कीम है, बदलाव नहीं हुए हैं। A B C B rhyming scheme ही सारे के सारे यानी 12 के 12 स्टैंजास में है। बी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 8 है, the poem begins with the poet's question to whom. देखिए इस पोएम की शुरुआत में जब आप देखोगे तो एक पोएट जो है वो क्वेश्चन करता है। वो पोएट क्वेश्चन किससे करता है? The night से करता है। इस पोएम के अंदर एक नाइट दिखाया गया है, एक योद्धा दिखाया गया है जिसके पास बहुत सारे आर्म्स होते हैं, नाइट्स बिलव्ड, और एक लेडी दिखाई गई है जिसमें ये नाइट उस लेडी को क्या समझता है? अपनी बिलव्ड समझने लगा है। उससे क्वेश्चन किया है पोएट ने, या फिर हिमसेल्फ, उसने खुद से ही क्वेश्चन किया है, पोएट ने अपने आप से ही क्वेश्चन किया है, या फिर नन ऑफ the above है। तो दोस्तों यहां पर इसका करेक्ट आंसर जो है वो ए है। एक नाइट है जो कोल्ड हिल साइड पे जो है वो घूम रहा है बिना किसी उद्देश्य के, बिना एमलेसली वो यहाँ पर घूम रहा है कोल्ड हिल साइड पे। तो इसके बारे में दोस्तों पूछा गया है, तो ए जो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 9 है, what ornaments. Ornaments का मतलब दोस्तों यहां पर है ज्वेलरी, कि क्या क्या ज्वेलरी जो है बनाई थी किसने? नाइट ने। किसको, किसके लिए बनाई थी? लेडी के लिए बनाई थी। What ornaments was given to the lady by the knight. यहां पर कहा गया है, पूछा गया है कि जो नाइट है उसने लेडी के लिए कौन कौन से ऑर्नामेंट्स बनाए थे, कौन कौन सी ज्वेलरी बनाकर दी थी। तो दोस्तों पहले मैं आपको बता देता हूं कि वो ज्वेलरी जो बनी हुई थी वो बनी हुई थी दोस्तों किससे, फ्लावर्स से बनी हुई थी, गोल्ड से नहीं बनी हुई थी, फ्लावर्स से वो ज्वेलरी बनी हुई थी। लिपस्टिक थी, रिंग थी, नेकलेस था। तो दोस्तों लिपस्टिक तो आपका ज्वेलरी में आता नहीं है, ये तो कॉस्मेटिक की चीज हो गई, तो ये तो दोस्तों होगा नहीं, ठीक। ईयर रिंग, नेकलेस, स्लेट। तो इस पोएम को जब आप पढ़ोगे तो आपको ना तो नेकलेस देखने के लिए मिलेगा, ना ईयर रिंग देखने के लिए मिलेगा, हाँ ब्रेसलेट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। Garland, slates and fragrant zone. तो दोस्तों ये जो है सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन्होंने गार्लैंड बनाया था नाइट ने। गार्लैंड क्या होता है, जो लड़कियां अपने सर पर पहन लेती हैं फूलों की गोल माला, उसको गार्लैंड कहा जाता है। ब्रेसलेट्स आप जानते ही हो, जिन्हें हाथों में पहन लेते हैं, वो बनाए थे। और फ्रेग्रेंट जोन का मतलब है दोस्तों जो लड़कियां कमर में तगड़ी पहनती हैं, फूलों की तगड़ी इस नाइट ने उस महिला के लिए बनाई थी। तो सी जो है दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 10 है, what was the response of the lady for the gifts of the knight. जो नाइट ने ऑर्नामेंट्स दिए थे, ज्वेलरी दी थी किसको, उस लेडी को, उसके बाद उसने जो नाइट है उसको रिएक्शन दिया था, रिप्लाई दिया था, रेस्पॉन्स दिया था। वो रेस्पॉन्स क्या था, उसने कहा था and sure in language strange she said. इस लाइन का दोस्तों ये देखिए यहां पर and sure in language strange she said, ये आपको तीनों ही ऑप्शन में मिल रहा है देखने के लिए। तो मैं आपको इसका मतलब बता देता हूं दोस्तों। यहां पर वो नाइट कहता है कि मुझे पता है, मुझे श्योर है, मुझे पूरा विश्वास है कि उसने किसी अनजानी सी भाषा में मुझसे कहा था I love you. उसने कहा था I love you. Question यहां पर मिलेगा आपको आंसर इसका, I love you कहा था, I love the true कहा था, I hate you कहा था। तो दोस्तों आप जब इस पोएम को पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि उसने I love the true इस कहा था। इस लाइन को आप इस पोएम के अंदर देखोगे तो इसीलिए दोस्तों बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 11 है, what did the lady give him to eat. जो लेडी है उसने इस नाइट को खाने के लिए क्या दिया था? Sweet roots, honey and manna dew, fruits and wine, wine and fruits and honey, ये सब चीजें दी थी। इनमें से क्या चीज थी जो इस नाइट को खाने के लिए दिया था? तो दोस्तों इस नाइट को स्वीट रूट्स यानी कि बहुत ही स्वादिष्ट जड़ें, मूल दिए थे खाने के लिए, बहुत स्वादिष्ट थी वो, जहां से भी लेकर आई थी ये बहुत स्वादिष्ट थी। हनी दिया था उसको, मीठा हनी जो जंगल से निकलता है एकदम मीठा हनी, एंड माना ड्यू जो सोमरस होता है जो देवता लोग पीते हैं वो इसको दिया था। तो दोस्तों ए जो है इसका करेक्ट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 12 है how the knight was looking. जो नाइट है इस पोएम के अंदर वो कैसा दिख रहा था? So haggard and so woebegone, so active, so tired and so sad. यहां पर दोस्तों ये तीन ऑप्शंस में से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो है वो ए है। इसका मतलब है दोस्तों वरीड होना, वो बड़ा ही चिंतित दिखाई दे रहा था, वो बड़ा ही उदास दिखाई दे रहा था। सो वो बैगोन, इसका मतलब है दोस्तों sad and painful, sad and painful. वो कैसा दिख रहा था दोस्तों? बड़ा ही दुखी दुखी दिख रहा था और ऐसा लग रहा था कि मानो उसे बहुत दर्द हो, किसी चीज की बहुत ज्यादा चिंता हो। तो दोस्तों ए जो है इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 13 है where did the beautiful lady take the knight to. वो लेडी जो है ब्यूटीफुल लेडी, पहले वो उसके साथ घोड़े पर बैठी, घोड़े पर घूमी और फिर घोड़े पे से उतर के उसने उसको नाइट को कुछ खाने के लिए दिया, जो मैंने आपको पिछली स्लाइड पे बताया कि कुछ जड़े, हनी और माना ड्यू दिया था उसने खाने पीने के लिए उसे। उसके बाद ये लेडी जो है इस नाइट को कहां पर लेकर चली गई थी? तो दोस्तों ये लेडी जो है लोनली आइलैंड पे लेके गई थी, नियर लेक पर लेकर गई थी, इन the deep water में लेके गई थी, कुछ गहरे पानी में लेकर चली गई थी, या फिर एल्फिन ग्रोट में लेकर चली गई थी। तो दोस्तों ये जो एल्फिन ग्रोट है ये कोई फेरी केव की नाम है, ठीक है, कोई फेरी केव की बात यहाँ पर की गई है। और ये लेडी कैसी है दोस्तों? ब्यूटीफुल है, मतलब परियों के जैसी ही दिखने वाली है, इसीलिए दोस्तों ये एल्फिन ग्रोट में इसको लेकर गई थी। तो डी जो है इसका करेक्ट आंसर है। I hope यहां तक आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए हैं। बढ़ते हैं आगे। Where did the knight find himself when he woke up. देखिए दोस्तों जो नाइट है वो गुफा में लेकर चली गई थी, कौन? जो लेडी थी, और लेडी ने वहां पर उसको लोरी सुनाई, लोरी सुनाते हुए उसको थपथपाया, किसको? नाइट को, जिसकी वजह से नाइट को नींद आ गई। नींद आने के बाद उसने एक सपना देखा, जिस सपने में उसने कुछ राजाओं को देखा, राजकुमारों को देखा, योद्धाओं को देखा जो पीले पड़ चुके थे, और पीले पड़ने के बाद भी वो चेतावनी दे रहे थे किसको? इस नाइट को, कि वो कह रहे थे La belle dame sans merci, इस औरत ने, इस मर्सीफुल औरत ने तुम्हें भी अपना शिकार बना लिया है, इस औरत के अंदर जो है कोई भी मर्सी नहीं है। तो जब उसने ये भयंकर सपना देखा तो उसके बाद इस नाइट की आंखें खुल गई, वो जाग गया। तो उसने अपने आप को कहां पाया? In the lap of the lady, उसने उस लेडी की गोद में अपने आप को पाया। ऑन the mountain top, उसने अपने आप को पर्वतों की श्रृंखला है वहां पर उसकी टॉप पर पाया। Alone and the cold hill side, उसने अपने आप को अकेला और कोल्ड हिल साइड पर पाया। एट the river side, अपने आप को उसने रिवर साइड पर पाया। तो दोस्तों सी जो है इसका करेक्ट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 15 है, whom does the ballad La Belle Dame Sans Merci address? देखिए दोस्तों, La Belle Dame Sans Merci एक बैलेड है जिसको जॉन कीट्स ने लिखा है। जॉन कीट्स ने दोस्तों इसको अपने ब्रदर की डेथ के बाद लिखा था। इनका दोस्तों भाई था एक जो जिसकी डेथ हो गई थी ट्यूबरक्लोसिस के कारण, कंजम्पशन के कारण जिसकी डेथ हो गई थी, जिसके कारण जॉन कीट्स की भी डेथ हुई थी। तो क्या इन्होंने इसको एड्रेस किया है अपने ब्रदर को? नहीं दोस्तों, इसको एड्रेस नहीं किया है, ना ही इसने अपनी बहन को किया है, ना ही पेरेंट्स को किया है। इसने अपनी बिलव्ड, जॉन कीट्स ने अपनी बिलव्ड फैनी ब्राउन को किया है। दोस्तों मैं एक और चीज बता देता हूं, जॉन कीट्स जो हैं अपनी लाइफ में कभी भी शादी नहीं कर पाए थे। इनका अफेयर तो दो लड़कियों से रहा, लेकिन ये अपनी लाइफ में शादी नहीं कर पाए क्योंकि ये बहुत ही अर्ली एज में दोस्तों इनकी डेथ हो गई थी। इनका जन्म जैसा कि मैंने आपको बताया था 1795 में हुआ और 1821 में इनकी डेथ हो गई। तो इसीलिए दोस्तों इस La Belle Dame Sans Merci के अंदर ऑटोबायोग्राफिकल टच हमें देखने के लिए मिलता है। यदि क्वेश्चन एग्जाम में इस तरह का बनता है कि जो जॉन कीट्स है उनकी ऑटोबायोग्राफिकल पोएम जो है वो कौन सी है, तो आपको La Belle Dame Sans Merci इसका आंसर दोस्तों देना है। और ये किसको एड्रेस है दोस्तों? इनकी बिलव्ड फैनी ब्राउन को एड्रेस है। I hope यहां तक दोस्तों ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आए हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।